दो पार्टिकल हैं, दो कंसेंट्रिक सर्कल्स पे चल रहे हैं और उनका ओमेगा जो है वो सेम है। तो रिलेटिव एंगुलर वेलोसिटी निकालनी है, अगर ये दोनों ऐसे आसपास हैं तब, और एक वो सेंटर से परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो। तो मैंने एक ही डायग्राम में दोनों बना दिया। तो ये पहला केस है जब ये एक साथ हैं, एक मतलब एक डायामीटर पे एक ही साइड में लाई कर रहे हैं। और दूसरा वाला केस ये है जब ए से बी, मतलब दूसरा वाला पार्टिकल परपेंडिकुलर पे, ठीक है। सो हमें बतानी है कि relative velocity of B with respect to A क्या होगी इन बोथ the cases. तो इसको दो मेथड से करेंगे हम। तो पहला स्टैंडर्ड तरीका है जहाँ पे हम ओमेगा लिखते हैं we perpendicular by are, ठीक है। तो रिलेटिव फ्रेम में देख लेंगे we perpendicular क्या है, आर क्या है, और आर तो खैर यही है। We perpendicular relative frame में क्या है उससे हम आंसर निकालते हैं, ठीक है। सेकंड पार्ट में थोड़ा डिफरेंट तरीका यूज़ करेंगे तो वो देखते हैं बाद में, तो उसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप कह सकते हो क्या होगी। सो, हमें चाहिए विथ रिस्पेक्ट टू ए। तो अच्छा, इसकी वेलोसिटी दी हुई है कि इसकी है चार, नहीं वेलोसिटी नहीं दी, ओमेगा दिया है चार, ठीक है, ओमेगा दिया है और रेडियस दे दिए हैं, तो ओमेगा are से वेलोसिटी आ जाएगी। तो रेडियस का वन है, बाहर वाले का टू है, तो ओमेगा चार है, तो ओमेगा are हो गया इसका, इसकी वेलोसिटी हो गई चार, इसकी हो गई आठ, यहाँ भी इसकी आठ ही रहेगी। तो with respect to A B की वेलोसिटी हो गई eight minus four that is four, और इस केस में with respect to A B की वेलोसिटी हो गई velocity of B minus velocity of A, तो फोर इस तरफ, एट नीचे और फोर इस तरफ, ठीक है। पहले केस में जो दोनों के बीच में डिस्टेंस है वो है वन मीटर, और इस केस में जो दोनों के बीच में डिस्टेंस है that is root of two square plus one, that is root five. तो डिस्टेंस जो है वो है root five. So first case में so V perpendicular by R, तो we perpendicular है फोर, डिस्टेंस है R one, so that comes to be four radian per second. ऐसे घूम रहा है विद रिस्पेक्ट टू ए, इसका मतलब काउंटर क्लॉकवाइज। अब इसमें तो वेलोसिटी के कंपोनेंट लेने पड़ेंगे परपेंडिकुलर निकालने के लिए, तो वो हो गया eight cos theta plus four sine theta upon root five, eight cos theta plus four sine theta upon root five. अब थीटा क्या है, तो थीटा इधर से देख लो, ये ट्रायंगल बन रहा है वन टू रूट फाइव वाला, so cos theta is two by root five और sine theta is one by root five, तो ये रूट फाइव रूट फाइव मिला के हो गए फाइव, क्योंकि आर है रूट फाइव, ठीक है। तो eight into two plus four into one by five that comes to be four radian per second, counter clockwise again. तो देखें दोनों फोर रेडियन पर सेकेंड आ रहे हैं, है ना, लेकिन हमने प्रॉपर तरीके से निकाला है। अब देखो इसको समझने का तरीका, अब distance between A and B is always same क्योंकि दोनों के ओमेगा सेम है है ना? So and position vector R A B is rotating by omega two. अब इसको देखो, ये जो पोजिशन वेक्टर है ना, ये क्या है? ये position of B with respect to A का वेक्टर है। अब ये कैसे घूम रहा है ना, ये थोड़ी देर बाद ये हो जाएगा ऐसे, ठीक है, ए यहाँ आ जाएगा, बी यहाँ आ जाएगा, फिर थोड़ी देर बाद ये ऐसे आ जाएगा, समझ रहे हो? तो ये जो पोजीशन वेक्टर है ये खुद ही ऐसे ओमेगा से घूम रहा है, सही है ना? और यहाँ भी ऐसा ही है, ये वाला जो है ये इससे इस तरह का एंगल बनाते हुए घूम रहा है ना, तो ये भी एक तरह से ऐसे घूम रही है। हम्म, तो ये जो वेक्टर है ये भी ओमेगा से घूम रहा है, है ना? ये आप इसकी तो चलो फील आती है <laughs> साफ साफ कि ये जो पूरा पोजीशन वेक्टर है रिलेट, मतलब R of B with respect to A, ये वेक्टर ही पूरा ऐसे ओमेगा से घूम रहा है, ये भी एक्चुअली ओमेगा से ही घूम रहा है, ठीक है। जरा इसको ध्यान से देखोगे तो भाई देखें, इसके रिलेटिव ये फिक्स्ड है, ऐसा ही है ना, इसके रिलेटिव ये फिक्स्ड है, तो इसके रिलेटिव फिर ये फिक्स्ड है, तो अगर ये ओमेगा से घूम गया तो ये भी ओमेगा से घूम गया। भाई कुछ ऐसे है आपकी घड़ी, है ना, आपने घड़ी को घुमा दिया, पूरी घड़ी को, तो ये अगर थीटा से घुमा तो ये भी तो थीटा से घुमा, सही है ना, अगर आपने घड़ी को थीटा से घुमाया तो यहाँ भी ऐसा ही है, ये दो कांटे समझ लो, एक कांटा अगर थीटा से घूम गया तो दूसरा कांटा भी थीटा से घूम गया, ठीक है। सो, तो ये जो कांटा है ये ऐसे गोल गोल घूम रहा है अबाउट ए, और इधर भी ये जो कांटा है ये अबाउट ए ऐसे गोल गोल घूम रहा है with same omega in both the cases. तो फटाफट फिर से देख लेते हैं। So distance between A B is always same, ठीक है, ये ए बी डिस्टेंस जो है हमेशा सेम है, and position vector R A B rotating by omega two, ठीक है, तो डिस्टेंस आपकी फिक्स्ड है और ओमेगा से घूम ही रहा है वो। So in one time period this is how trajectory of B will look like to A. A को लगेगा दोनों गोल गोल घूम गए, so angular velocity is still omega, ठीक है।